नमस्कात दोस्तों तो कैसे आप लोग, तो Micromax ने आज आपना फिर्श से नेया सूरवाद इंडिया में कर दिया है, Micromax ने इस दोने लाँज किया अपना दो नेया स्मार्टपोन, एक कर नामे Micromax in 1B और दूसरे कर नामे Micromax in Note 1, एक जो Micromax e Note 1 एदर से लेक complete package Micromax के तरफ से आता है जिसमें मिलता है Helio G85 processor जिसका price है 11,000 रुपई के आसपस और exactly उसी price point में Xiaomi के तरफ से एबेलेबल है Redmi Note 9 तो इस वीडियो हम देखेंगे आगर आपका budget है 12,000 रुपई तो 12,000 रुपई के अंदर आपको कौन सा लेना चाहिए Micromax e Note 1 या फिर Redmi Note 9 तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो भी ना कोई बाक्त कबर आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैजुल चैनल पे नहीं है और आसी वीडियो आगे भी देखना चाहते तो गैजुल चैनल को सबसेक्वाना बिल्कुली मत भूलियेगा Micromax e Note 1 इसका थिकने से 8.9 mm और इसका वेट है 196 g और Redmi Note 9 का थिकने से 8.95 mm और इसका वेट है 199 g अगर दोने से दीशप quests की बार में बात करें तो MicroMax मेर भी मिलता है 6.67 inch FHD IPS डिप्ले जिसका रिप्रेक्स रैट है 60 हार्ट ही और इसमें हमें 56 डिश्पले मिलता है और redmi Note 9 पे मिलता है 6,53 inch FHD reflections डिसपले जिसका रिप्रेकुले ए 60 80 Hz और इसमें हमें गोईलागलास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है और इसका भी जो सामने का कैमेरा वह दर असल पंचोल कैमेरा अगर दोने का रॉसेसर की बार में बात करें तो दोनों पर ही हमें मिलता है Helio G85 प्रोसेसर जो की दर असल 12 डानोमेटर आर्किटेक्चर पे बनाए और जिसका अंटूटू स्कोर है 2,10,000 के आसपास अगर केमेर के बारे में बात करें तो Micromax में मिलता है 48, 5, 202 मेगापिक्सल का बैक केमेरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रॉन केमेरा Redmi Note 9 के में मिलता है 48, 8, 202 मेगापिक्सल का बैक केमेरा और 13 मेगापिक्सल का फ्रॉन केमेरा बैटरी डिपर्मेंट में Micromax में मिलता है 5000 इमेज बैटरी विद 18 वार्ट इन बोक्स फास्ट चार्ज इसमें हमें USB Type-C का भी फीचर मिलता है और उसके साथ reverse charging का भी फीचर मिलता है और Redmi Note 9 पे हमें मिलता है 500020 इमेज बैटरी विद 22.5 वार्ट इन बोक्स फास्ट चार्ज उसके साथ हमें USB Type-C का connectivity मिलता है और reverse charging का भी फीचर हमें मिलता है आगा दोने के software experience की बार में बात करें और मेरे के हाल से Micromax ही Note 1 का यही सबसे बार selling point है कि इसमें में मिलता है stock Android, stock Android मतलब आपको फटा-फट Android का major update और monthly security update मिलेगा और इसके साथ आपको कोई भी फालतु का advertisement नहीं मिलेगा, कोई भी फालतु का bloater भी नहीं मिलेगा लेकिन कि कि Redmi Note 9 पे use होता है MIUI जिसमें आपको advertisement भी मिलेगा और फालतु के कुछ bloater भी ज़रूर मिलेगा तो Micromax launch हुआ है टोटल दो variant पे, 464 GB और 412 GB, Redmi Note 9 टोटल तीन variant पे अवेले भेले 464, 664 और 612 GB, दोनों पे ये आपको LPDDR 4X RAM का support मिलता है और दोनों पे आपको EMMC 5.1 ROM का भी support मिलता है इसके लिए बागा दोनों के कुछ बाके की feature की बार में बात करें तो दोनों स्मार्टपोन में आपको 2 plus 1 card slot मिलेगा मल्लब दो SIM card और एक SD का रह मासर नहीं सिस्तमाल कर सकते है 3.5 mm jack मिलेगा, दोनों पे आपको rear mounted fingerprint sensor मिलेगा और Redmi Note 9 पे आपको एक्स्ट्रा IR blaster का भी feature मिलता है अगर pricing के बार में बात करें तो Micromax E-Note 1 का 464 GB का price से 11,000 रुपाई और 401 20 GB का price से 12,500 रुपाई और Redmi Note 9 का base variant शूरू होता है 11,500 रुपाई से और maximum 14,500 रुपाई तक जाता है तो आप बढ़िए इस वीडियो के conclusion की तो जैसे कि अब इस picture में देख सकते है अगर आपका budget है 12,000 रुपाई तो 12,000 रुपाई पे अगर आप Micromax के साथ जाते है तो आपको total 3 advantages मिलता है जैसे कि Redmi Note 9 से ज्यादा बारा display, better quality front camera और जो सबसे में चीज़, stock Android आपको मिलता है और Redmi Note 9 के अगर बात करें तो इसमें आपको goila glass pipe का protection मिलता है, better back camera मिलता है और IR blaster का भी feature मिलता है तो इस वीडियो के आपकर मैं अगर मैं अपना उपनियों दूँ, तो अगर मेरा budget है 11,000 रुपाई के आसवाज तो मैं obviously Micromax e Note 1 के साथ ही जाना चाहूँगा क्योंकि एक चीज़ नोटिस कीजिए, हमारे कोई भी smartphone के front में अगर goila glass 3, 4, 5, 6, 7 मतला जो भी quality का goila glass हो, हम 100% उसमें screen protector तो जरूर लगाते, मतला goila glass होने का कोई फायदा है नहीं होता, तीसे लिए मेरे खायर से goila glass 5, at least मेरे लिए तो ज्यादा important नहीं है हाँ, obviously, Redmi Note 9 का ये जो wide angle sensor बहुत थोरा सा बेटर है, ये मुझे मानना ही पड़ीगा, लेकिन अगर मैं IR blaster की बात करू, तो कुछ statistics से ऐसे ही पता चला है, कि almost 30% लोग ही ये जो IR blaster इस्तेमल करता है, उससे ज्यादा था लोग ये IR blaster का feature इस्तेमल करता ही नहीं, इसलिए मे इंडिया में ऐसा कोई brand ही भी नहीं बचा, जो कि Xiaomi या फिर Realme या फिर Poco को टक कर दे पाए, लेकिन आप देख सकते कि Micromax in Note 1 एक ऐसा smartphone है, जो कि Chinese smartphone brand को टक कर देता है, यहां तक उसे बीड भी करता है, price और specification और software के मामले में, वैसे आप मुझे इसे कॉमिशिक में बताओ अगर अगले एक या देर माईने के अंदर अगर आप कोई smartphone लेना चाहते हो, अगर आपका बाजेट है 11,000 के हास्तपा, तो आप कौन सा लेना चाहोगे, चाइना वाले Redmi Note 9 लेना चाहोगे, या फिर Indian brand Micromax in Note 1 लेना चाहोगे, इसका जबा मुझे इसे कॉमिशिक में दीना बिलकुली मत भूलिएगा, तो मिलत अगले वीडियो पे तब तक, stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you